Good morning dear students, ठीक हो आप सभी, चलिए आज हमारी English की class है और इसमें आज हमें activity करना है, क्या activity है हमारी देखिए, यहाँ पर हमको right tick करना है, correct name के आगे, जो आपको picture दी है, उनके सामने दो दो नाम दिये है, और जो correct name है, हमको उसके सामने tick करना है, जैसे कि आपको पहले में तो दि देखो यह picture किसकी है, बैग की और यह बैग के उपर tick किया है, ऐसे ही हमको सारी pictures देखना है, और उसके जो correct नाम है, उसके उपर tick करना है, तो पहले आप यह picture देखो, यह किसकी picture है, यह है when, आप इदर देखिए when कहा लिखा है, तो पहले यह देखिए पढ़ते क्या है, य यह है C, A, N, K और यह है V, A, N, W, N अब यह picture when की है तो हम when की उपर टिक करते हैं आप देखो यह picture किसकी है यह picture है red की अब हम यह पढ़ते हैं यहां पर red कहा लिखा है तो देखिए यह है C, A, T, Cat और यह है R, A, T, Red तो यह जो नीचे वाला नाम है यह है red तो हम इसके पर टिक करते हैं फिर देखो यह picture किसकी है यह है fan पढ़ते कहा लिखाए तो यह देखो यह fan fan और यह वी एन band तो हम यह picture fan की है तो हम fan क्यों पर टिक करते हैं अब यह देखो यह picture पिक्चर किसकी है तो यह पिक्चर है हैट की अब आप देखिए हैट कहा लिखा है तो यह देखो हैट और यह लिखा है बीएटी बैट अब पिक्चर हैट की है तो हम हैट के उपर राइट टिक करते हैं अब आप यह पिक्चर देखो यह किसकी है यह पिक्चर मैं की है और हम इसका सही नाम देखते है कौन सा है तो दिखी यह है M.A.N Man और यह है P.A.N P.A.N आश्स Berks coat तो यह picture man की है तो हम man के उपर right tick करते हैं फिर दिखो यह क्या है यह cat अब हम इसका सही नाम देखते कौन सा है M.A.T. Mat या फिर C.A.T. Cat तो ये रहा सी ये Ticket तो हम इसके उपर राइट टिक करेंगे अब यह देखो, यह क्या है? यह है Jam कहा है अब Jam लिखा हुआ? हम यह देखते हैं अब यह क्या होता है? R.A.M to Ram होगा अब यह देखो, J.A.M क्या होगा? यह हो गया Jam तो हम इसके ओपर right tick करते हैं अब यहाँ देखो यह क्या दिखाई दे रहा आपको यह है can आप देखो कहां लिखा है can पहले हम इसको पढ़ते हैं यह क्या लिखा है यह लिखा है r a a n ran और यह देखिए यह है c a n can तो यह वाला right name है तो हम इसके उपर right tick करते हैं फिर यहाँ पर देखो यह क्या लिखा है यह लिखा है यह पहले picture देखें किसकी picture है यह है tap, tap यहने क्या होता है null, देखें कहां लिखा है tap हम इसे पढ़ते हैं, यह लिखा है tap tap और यह है map map अब इसमें tap कौन सा है उपर वाला तो हम यहां पर right टिक करते हैं तो ऐसे ही आप यह activity कीजिए इसके बाद आप इसके side वाले page पर देखिए इसमें क्या करना है यहां पर हमको दिया है fill in the blanks with the correct letter यहां पर हमें कुछ pictures दी गई है और उसका नाम दिया है लेकिन बीच में उसका कुछ letter missing है तो हमको उसको feel करना है जो सही letter आएगा correct letter आएगा उसको हम feel करते हैं तो आप पहले तो यह picture देखो किसकी picture है यह picture है lips की lips की spelling क्या होती है lips अब इसमें I missing है तो यहां पर आप I write कीजिए ठीक है उसके बाद देखिए यह क्या है यह है nib की spelling होती है n-i-b अब यहां पर भी I missing है तो यहां पर हम I write करेंगे उसके बाद फिर देखिए यह है zip zip की spelling होती है zip तो यहां पर हम correct letter I लिखेंगे और spelling को complete करेंगे यह हो गया zip अब देखिए यह picture है तीन की और तीन की spelling होती है tin यहां पर I missing है तो हम I write करेंगे यह हो गया tin complete ठीक है और last में देखिए अब यह क्या है यह है bib और बीब की spelling क्या होती है बी आई बी अब यहां पर बी आई मिसिंग है तो हम यहां पर I लिखेंगे और यह complete हो जाएगा तो इसी तरीके से आप सभी में जो letter missing है उसे लिखिए और उसके नाम को complete कीजिए तो यह है आज का आपका home work बाई बाई, have a nice day